प्रॉब्लम मैं हमारे पास जी इंट्रोडक्शन तो सेट से मतालिग Which of these are set and which are not? अब हम देखेंगे कि जो set के हमने proper definition study की थी उसके मताबिक कौन से given sets हैं जो के उन पे पूरा उतरेंगे और कौन से ऐसे हैं जो के नहीं उतरते अब a is equal to 2, 3, 4, 5, 4, 6, 7 अब हम देखें तो इसमें four जो element है जो इसका member four है वो अगर आप देखें तो repeat कर रहा है जो के set की definition जो है जिसमें वो कहता है जिस set distinct elements की collection है तो distinct का मतलब है मुन्फरिद mean के element repeat नहीं करेगा अब इसमें four चुके repeat कर रहा है तो लहाज़ ये set जो है वो नहीं है ठीक है बाकिस में अगर आप देखें तो आपने braces इस्तमाल कर रखी है आपका जो name है वो भी capital letter के अंदर है यानि अगर हम इसकी denotions हैं उन पे बात कर रहें लेकिन set के अंदर element का repeat होना इसे set की definition के मताबिक set नहीं कराड़ देगा आगे है बी जिसके अंदर elements है a, b, c, d, e, f, g यहनि फरस्ट seven letters of English alpha बैठ हैं इसका मतलब एक ऐसा set जिसको हम define b कर सकते हैं describe कर सकते हैं well defined है distinct है कोई element repeat नहीं कर रहा अगर आप देखें तो bracket जो हैं वो भी दर्मियानी इस्तमाल हुई यहनि braces ही इस्तमाल की है elf set का name जो है वो भी capital letter में लिखा है तो रहाजा this is a set यह क्या हुआ एक set होगा जबके c है set of historical books अब historical books जो है हमने बात की थी कि set जो है well defined होता है कौन सी historical books because अगर मैं यह statement दूँ और दो अलग अलग बंदों को बोलूँ कि आप इस statement को इस्तमाल करते हुए set के element लिखें तो दोनों बंदे मुख्लित तरह की historical books लो collect कर लेंगे इसका मतलब है कि जब उनके members को compare कि जाएगा तो वो एक जैसे नहीं होंगे लहाजा हम कह सकते हैं कि जो set of historical books है यह well defined नहीं है statement की तरह statement है एक description form में है लेकिन well defined नहीं है लहाजा यह भी एक set नहीं होगा D पे चलते हैं D के अंदर अगर आप देखें capital alphabet है braces इस्तमाल करकी है element है 2, 3, 4 जबके यहां पे अगर आप देखें तो five और six एक मजीद set हमने as an element के दोर पे introduce कराया यह यह हमने बात पढ़ रखी है कि आप एक पूरे set को as an element of some other set लेक सकते हैं यह किसी और set के अंदर उसको element के दोर पे लिखा जा सकता है लहाजा यह भी एक set होगा